गायों में फैल रही लंपी वायरस को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान के अंतर्गत बागली थाना प्रभारी दीपक यादव द्वारा निजी खर्चे पर बागली में घूमने वाली लावारिस गायों का वैक्सीनेशन करवाया गया।
मंगलवार के दिन थाना प्रभारी दीपक यादव का सड़कों पर घूमने वाली लावारिस गायों के प्रति प्रेम और पुलिस का एक नया अंदाज देखने को मिला है, जिसके अंतर्गत पशु चिकित्सक डॉक्टर विजय शर्मा एवं नगर परिषद सी एम ओ महेश कुमार शर्मा, विपिन शिवहरे के सहयोग से बागली नगर में सड़कों पर घूमने वाली लावारिस गायों का लंपी वायरस से बचाव के लिए वैक्सीनेशन किया गया। थाना प्रभारी यादव द्वारा अपने निजी खर्चे पर इंदौर से लंपी वायरस से बचाव के लिए वैक्सीनेशन की दवाई बुलाई गई, जिसके बाद उक्त दवाई से बागली नगर में लगभग पंद्रह से अधिक गायों का वैक्सीनेशन किया गया। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
में जो लावारिस जो गायें हैं उनको रेडियम लगाई गई और कहीं ना कहीं लंपी को लेकर वैक्सीनेशन भी करवाया गया है।
ये अभी हमने कुछ एक दो वर्षों से देख रहे हैं जो कोरोना जैसी महामारी जो पूरे विश्वव्यापी फैली थी, उसमें इंसान कितने प्रभावित हुए थे और कितना डर का माहौल था। इसी तरह एक लंपी जैसी एक महामारी पशुओं में फैल रही है, जिसके लिए एक बेजुबान बेजुबान जानवरों के लिए भी हमें आगे होकर अपनी तरह से मानवता के रूप में कुछ करने के एक आशय से जो शासन प्रशासन कर रहा है, उसी की मंशा अनुरूप एक हमारे तरफ से भी एक जन सहयोग के अनुरूप यहाँ के जो डॉक्टर साहब शर्मा जी के सौजन्य से, जो यहाँ के सी एम ओ साहब हैं उनके सौजन्य से हमने एक आज वैक्सीन वैक्सीनेशन करवाया पशुओं में। और केवल एक मानवता है, जन सामान्य में एक अच्छी वो अच्छी इमेज जाए पुलिस की, तथा इस वायरस से जो पशु जो आवारा हैं, जिनका कोई देखने का नहीं है, उन लोगों में उन पशुओं को बचाव के लिए ये वैक्सीनेशन आज हमने डॉक्टर साहब की मदद से करवाया गया।
हमने शुरुआती दौर में सभी जो हमारे आसपास की जो गौशाला हैं वहाँ पे हमने पूरा टीकाकरण काम कर लिया है और हमारे बागली लोकल में भी जो आवारा पशु थे इनको भी एक गौशाला में पहुँचा के वहाँ भी शत प्रतिशत हमने टीकाकरण का कार्य किया है। और आज हमारे जो हमारे थाना प्रभारी टी आई साहब हैं यादव जी, उनके माध्यम से आज हमने और जो गांव में जो बची आवारा पशु थे, गोवंशी पशु थे, उनका भी उनके मार्गदर्शन में यहाँ पे टीम बना के पूरा और हमारे जो नगर परिषद के जो दल थे उनके माध्यम से हमने टीकाकरण का काम किया है और आगे भी करते रहेंगे हम।
कितने कितने पशु को आज टीकाकरण
आज हमने करीबन चौदह पशुओं को टीकाकरण किया है,
आगे भी जारी रहेगा?
आगे भी जारी रहेगा निरंतर जहाँ भी हमें मिलेगा। और जैसे अभी हमारे पास वैक्सीन की उपलब्धता कम है, अभी शासन के द्वारा मांग की जा रही है और आगे जैसे ही मिलती है तो हम घरों में भी लोगों को गांव-गांव में इसका करेंगे। साथ ही हम पशुपालकों को इसके लिए जागरूकता भी कर रहे हैं कि इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है, अपने क्षेत्र में इस किसी भी तरह का कोई अभी इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। और अगर वो एक नॉर्मल उसमें आती भी बीमारी तो तीन चार दिन में ठीक हो जाती है, उसका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट करके अपन उसको आइसोलेशन करके अपन रखते हैं तो वो ठीक हो जाता है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।